नमस्ते। मैत्री बोध के परिवर्तन की इस कक्षा में आप सभी का स्वागत है। आज तक हम बहुत कुछ सीखे, काफ़ी महीनों से हमने बहुत सारे विषय समझे, पाठ पढ़े, नए-नए विचारों के ऊपर हमने चर्चा की, पर अब हम मूल विषय पे आते हैं। सबसे महत्वपूर्ण पाठ, और वो है मैत्री भाव, जिससे मैत्री बोध परिवार बना है। मैत्री भाव एक ऐसा भाव जो आपको मुक्त कर दे, जो आपको आनंदित कर दे, जो आपको असीम शक्ति दे, ऐसा वो भाव है जिसका महत्व हमने आज तक कभी समझा ही नहीं। आज हम कोशिश करते हैं, एक प्रयास करेंगे कि ये भाव हम कैसे अनुभव करें हमारे भीतर, हमारे जीवन में। ये भाव होता है क्या, क्या है ये भाव? जैसे आमतौर पर हम समझते हैं दो व्यक्तियों के बीच एक विशेष भाव, अपनेपन का भाव, प्रेम का भाव, एक ऐसा रिश्ता जहां पर हम एक दूसरे को पूर्णतः स्वीकारते हैं। वो व्यक्ति मेरा और मैं उस व्यक्ति का, एक मैत्री का भाव, एक शुद्ध भाव, अपनेपन का भाव। ऐसे लगता है कि वो व्यक्ति मैं हूं, मेरे परिवार के वो सदस्य है। वो भाव जब आता है तब सही मायने में दो व्यक्ति मित्र बनते हैं, खास दोस्त बनते हैं। एक ऐसा रिश्ता जहां पर आप स्वतंत्र हो, जो भी आपको भीतर लगता है, जो भावनाएं आपके भीतर आती हैं उसे व्यक्त करने के लिए बीच में कोई भी रुकावट नहीं है, कोई बाधा नहीं है। मुझे जो लगे मैं बेझिझक होकर अपनी बात रख सकता हूं। ऐसा व्यक्ति, ऐसा मित्र, दोनों के बीच ऐसा शुद्ध भाव, वो मैत्री भाव है। अब जब हम इसकी बात करते हैं तो जीवन में कौन हो सकता है, वो व्यक्ति कौन हो सकता है? क्या हमारे माता-पिता हो सकते हैं? माता-पिता जो हमें निस्वार्थ भाव से प्रेम करते हैं, हमेशा हमें सपोर्ट करते हैं, जो भी हम जीवन में कुछ अच्छा करने के लिए सोचते हैं उसमें वे हमें सम, हमेशा ही सदैव सपोर्ट करते हैं।
पर क्या वो हमारे मित्र हो सकते हैं? उनके अलावा अगर हम देखते हैं, हमारे शिक्षक हैं, गुरु हैं, क्या वो हमारे मित्र हो सकते हैं? जिन्होंने हमारी अपनी खुद की ज़िंदगी समर्पित कर दी है सिर्फ आपको बढ़ावा देने के लिए, आपको मार्गदर्शन करने के लिए, क्या वे आपके मित्र हो सकते हैं? इसका जवाब ऐसे आता है कि कोई भी व्यक्ति आपका मित्र हो सकता है, आपके माता-पिता या आपके गुरुजन, पर वहाँ पर स्वतंत्रता हो, आप अपनी बात कह पाएँ। कितनी बार होता है ऐसे कि हम अपनी बातें, जो आपकी व्यक्तिगत बातें हैं, कुछ सेंसिटिव बातें हैं, आप नहीं कह पाते हो अपने माता-पिता को या अपने गुरुजनों को भी आप नहीं कह पाते हो, तो आप किसी ऐसे व्यक्ति को कहते हो जो आपके बराबर का हो, जो आपको समझ सकते हैं, तो वे व्यक्ति आपके मित्र बनते हैं। और ये भाव जब माता-पिता के लिए भी है, अपने आपके गुरुजनों के लिए भी है, तब भी आप अपनी बात उनके पास जाके रख सकते हैं, व्यक्त कर सकते हैं। पर हम इस रिश्ते को समझ नहीं पाते, इस भाव को हम इतना महत्व नहीं दे पाते। जीवन में जो उथल-पुथल चल रहा है, उतार-चढ़ाव चल रहा है, बहुत कुछ होते रहता है, तो हम महत्व नहीं देते हैं। पर जब कहीं अटक जाते हैं, फंस जाते हैं, कठिनाई आती है, तब हम आसपास ढूंढते हैं कि काश कोई मुझे सुन ले, मुझे समझ ले, मेरा मार्गदर्शन करे, ठीक से बताए मुझे क्या करना है, या मेरी भावनाओं को कम से कम ठीक से समझ ले। हम तब ढूँढने को यहाँ वहाँ आसपास जाते हैं। हम ये कहते हैं कि मित्र आपके साथ, आपके पास हमेशा हो, अच्छा समय हो या बुरा समय हो, अच्छे लोग आपके आसपास हमेशा ही हो। ये भाव शुद्ध भाव है, ये भाव पवित्र भाव है, मैत्री भाव दैविक भाव है। जिस दिन हम इसे समझ लें तो सही मायने में हम इसको, इस भाव को न्याय कर पाए। हमें बस ये करना है कि इस भाव को हमको धीरे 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 अनेक लोगों तक पहुंचाना है। सिर्फ एक व्यक्ति नहीं, सिर्फ दो व्यक्ति नहीं, सिर्फ हमारे माता-पिता नहीं, गुरुजन नहीं, तो सभी के लिए ये भाव हो कि सभी मेरे अपने हैं, सभी मेरे मित्र हैं। जब आप ऐसा करना शुरू करते हैं तब आप अपने जीवन में एक गहरा परिवर्तन का अनुभव करते हो। सही मायने में आप एक अच्छे व्यक्ति बनते हो जब आप सभी को अपना मित्र मानते हो, मित्र के रूप में देखते हो। सभी के सभी अनेक लोग एक हो जाते हैं सिर्फ उस एक मैत्री भाव से। जब समाज बिखरा हुआ है, उसे एक करने के लिए सिर्फ एक भाव चाहिए, वो है मैत्री भाव। उसी के ऊपर आधारित आज का सूत्र है और आज का सूत्र ये कहता है, अनेक हो एक, अनेक हो एक, मैत्री हो नेक। सभी एक हो जाएंगे जब नेक भाव से, शुद्ध भाव से हम मैत्री भाव रखें सभी के प्रति। सभी मेरे अपने हैं, तब सारे के सारे एक ही हो जाएंगे। ये विश्व, संपूर्ण जगत एक परिवार हो जाएगा आपके लिए, सिर्फ एक मैत्री भाव से। अगर सही मायने में आपको परिवर्तन की इस यात्रा में बहुत आगे निकलना है, तब आपको इस भाव को पकड़ना होगा। अगर जीवन में स्थिरता चाहिए, जीवन में प्रेम चाहिए, जीवन में असीम शक्ति चाहिए बहुत कुछ करने के लिए, तो सिर्फ इस एक भाव को अपना ले। अपने मन को इस आध्यात्मिक सत्य के साथ हमेशा के लिए आप जोड़ दें कि सभी मेरे मित्र हैं, ये विश्व एक परिवार है, मेरा कोई शत्रु नहीं है, सभी मेरे मित्र हैं। इस एक भाव को पकड़िए और तुरंत उसी क्षण मुक्त हो जाइए। इस विचार को लेके आप अगले सात दिन सोचें, उस हिसाब से आप फॉलो करें। हम ये कहेंगे सिर्फ सात दिन ही नहीं, हमेशा सदैव आप इसके ऊपर काम करें कि सभी मेरे अपने हैं, सभी मेरे मित्र हैं। अगले हफ्ते फिर से हम एक नए विचार के साथ मिलेंगे, एक नए सूत्र के साथ मिलेंगे। आप सभी का कल्याण हो, आप सभी का मंगल हो। नमस्ते।
जैसे ही घड़ी का कांटा दोपहर ढाई पे आए, बबीता जी का दिल सास बहू साजिश के लिए मचल जाए। और ये है इनकी बहू। पूरे दिन ऑफिस की टेंशन हो जाए गॉन जब ये करें अपना फेवरेट शो फ्री टाइम पे ऑन। इनकी तरह आप भी देखें अपना फेवरेट शो अपने टाइम पर और डाउनलोड कीजिए ABP लाइव ऐप अपने स्मार्ट टीवी पर।
ABP news आपको रखे आगे।